दोस्तों, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, रोजाना अपना राशिफल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। तो धनु राशि वालों, हो जाओ तैयार, क्योंकि अगले दो दिन आपके लिए होंगे बेहद खास, क्योंकि कई शुभ संयोगों में सावन का सातवां सोमवार होगा, जो कि भगवान शिव को समर्पित होता है, और सातवें सोमवार को नागपंचमी का पर्व भी होगा। यानी यह दिन धन के रक्षक नाग देवता को भी समर्पित होगा। तो ऐसे में इस शुभ संयोग में भगवान शिव और नाग देवता की कृपा दृष्टि अपने भक्तों पर बनी होगी। तो दोस्तों, भगवान शिव की कृपा पाने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 21 और 22 अगस्त 2023 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होंगे और इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। बात करें सबसे पहले 21 अगस्त 2023 के बारे में, तो सावन माह का शुक्ल पक्ष का सावन का सातवां सोमवार होगा और इस दिन नागपंचमी होगी। शुभ योग बनेगा, चित्रा नक्षत्र होगा, सूर्यदेव सिंह राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके नवम भाव में, भाग्य भाव में, और यहां से नवम भाव से आपके तृतीय भाव पर दृष्टि डालेंगे। चंद्रमा शाम पांच बजकर तीस मिनट तक कन्या राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद तुला राशि में गोचर कर जाएंगे, यानी यहां चंद्रमा आपके दसम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे और दसम भाव से चतुर्थ भाव पर दृष्टि डालेंगे। राहु काल का समय सुबह सात बजकर तीस मिनट से सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। दोस्तों, 21 अगस्त को सावन का शुक्ल पक्ष का सातवां सोमवार होगा, जो कि भगवान शिव को समर्पित है और सावन के सातवें सोमवार पर बहुत ही शुभ संयोग बन रहे हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग और इसके साथ साथ शुभ योग भी बन रहा है। साथ ही ऐसे में इस दिन नागपंचमी का पर्व भी होगा। तो इस दिन भगवान शिव की विधिवत पूजा करने से आपको कई गुना अधिक लाभ प्राप्त होगा। इस दिन काल सर्प दोष और पितृ दोष के निवारण के लिए समय काफी अच्छा रहेगा। इस दिन महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी उत्तम साबित होगा। साथ ही इस दिन भगवान शिव का रुद्राभिषेक करना भी अच्छा फलदायी होगा।
ऐसा माना जाता है कि नागपंचमी के दिन सांपों की पूजा करने का विशेष महत्व होता है और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन नाग देवता की पूजा करने से जीवन में आ रही समस्याएं खत्म होती हैं, साथ ही व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो कालसर्प दोष से बचने के लिए इस दिन भगवान शिव पर कच्चा दूध, काले तिल और गंगाजल चढ़ाएं। ऐसा करने से आपका कालसर्प दोष और दुख दर्द समस्याएं काफी हद तक कम हो जाएंगी और भगवान शिव का आशीर्वाद आप पर बना होगा। चंद्रमा की स्थिति यहां आपके दसम भाव में होगी, यानी कैरियर, व्यवसाय और व्यापार के भाव में। तो ऐसे में यह समय आपके वित्तीय और पेशेवर मोर्चे पर बहुत भाग्यशाली साबित होगा। आपकी क्षमताओं का परीक्षण भी हो सकता है। इसके जरिए आपको बहुत सारी प्रशंसा भी मिलेंगी, आपको पुरस्कार भी मिल सकता है। यानी इस दौरान आपको मन वांछित फल की प्राप्ति होगी। इस राशि के जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, बेरोजगार हैं, उन्हें सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर एक अच्छा दिन आपके सामने होगा। तो इस दौरान आपको सही योजना बनाकर, सही रणनीति अपनाकर आगे बढ़ना होगा। और आज का शुभ रंग आपके लिए पीला होगा और शुभ अंक छह होगा। कुछ लोगों से आपको सतर्क भी रहना होगा, क्योंकि आसपास कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो आपके कार्य को बिगाड़ना चाहेंगे या अपने स्वार्थ के लिए आपको गुमराह करने की कोशिश कर सकते हैं। तो ऐसे में थोड़ा सा सावधानी रखना भी आवश्यक है और आप अपनी भावनाओं पर काबू रखें, दूसरे के कहने में ना आए। इस राशि के जो लोग जॉब करते हैं उन्हें कोई नई जिम्मेदारी भी मिल सकती है, जिससे आप और आपके परिवार के लोग काफी प्रसन्न नजर आएंगे। पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे। प्रेम संबंध से जुड़े हुए लोगों के लिए भी समय काफी अच्छा होगा। इस दौरान परिवार में सुख शांति बनी होगी। भूमि, भवन आदि में निवेश करने से भी अच्छा फायदा होगा। साथ ही जो लोग वाहन की इच्छा रखते हैं उनकी इच्छा पूरी होगी और माता जी का आशीर्वाद आप पर बना होगा, यानी माता के साथ संबंध बहुत अच्छे होंगे और भगवान शिव की कृपा दृष्टि भी बनी होगी, जिसकी वजह से आपके रुके हुए कार्य भी चलते हुए नजर आएंगे, यानी प्रगति पर होंगे, जो जिससे आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। बात करें 22 अगस्त की, तो सावन माह का शुक्ल पक्ष का मंगलवार का दिन होगा, जो कि भगवान हनुमान का प्रिय दिन है। इस दिन षष्ठी तिथि होगी, शुक्ल योग होगा और चित्रा नक्षत्र सुबह छह बजकर बत्तीस मिनट तक होगा। इसके बाद स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव सिंह राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव तुला राशि में विराजमान होंगे, यानी यहां चंद्रमा आपके लाभ भाव में स्थित होंगे और पंचम भाव पर दृष्टि डालेंगे। राहुकाल का समय दोपहर तीन बजकर अड़तीस मिनट से शाम पांच बजकर सोलह मिनट तक रहेगा।
अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। आज के लिए शुभ अंक चार होगा और शुभ रंग नारंगी होगा। इस दौरान आपको अपने कार्यस्थल पर ऐसे लोगों से सावधान रहना होगा जो केवल दिखावे के लिए आपके दोस्त हैं और आपकी पीठ पीछे आपकी छवि बिगाड़ने की कोशिश में रहते हैं। तो ऐसे लोगों को समझा पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि देखने में तो लगता है कि वो आपके दोस्त हैं। तो आप ऐसे में ऐसे लोगों से सावधान रहें, उनके नकारात्मक प्रभावों से खुद को बचाए रखें, अन्यथा आने वाले समय में कुछ मुश्किलें आपके सामने आ सकती हैं। इस दौरान परिवार की आर्थिक स्थिति को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, क्योंकि ज्यादा खुला खर्च करना आपको तनाव देने का कारण बन सकता है। तो ऐसे में गैर जरूरी खर्चों से बचना होगा। चंद्रमा यहां आपके लाभ भाव में है, तो लाभ के कुछ अच्छे अवसर भी आपको मिलेंगे। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें भी इनकम की सोर्स मिलेंगे। कुछ मित्रों का आपको सपोर्ट मिलेगा, जिसकी वजह से कई बार मुश्किल घड़ी से भी आप निकलने में सक्षम होंगे। ग्यारहवें भाव में स्थित चंद्रमा की दृष्टि पांचवें भाव पर होगी, जो आपके अंदर ऊर्जा का स्तर उच्च करेगी, ज्ञान में वृद्धि करेगी, छात्रों का मन पढ़ाई में लगेगा। प्रेम संबंध से जुड़े लोगों के लिए भी अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। इस दौरान आपको अपनी संतान की ओर से भी कोई सुखद समाचार मिलेगा। जो छात्र किसी उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें मनचाहा परिणाम प्राप्त होगा। साथ ही स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर यह समय आपके लिए काफी शानदार साबित होगा और भगवान शिव की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और।